बरनी। ऑडियो वीडियो क्लियर है? जियाउद्दीन बरनी, इनकी किताबें हैं फतवा जहांदारी, है ना, और फतवा जहांदारी बादशाह के वर्णन बारे में वर्णन किया है इन्होंने। तारीख़ फिरोज शाही, <coughs> इसमें दिल्ली सल्तनत के शासक फिरोज शाह के इतिहास का वर्णन किया है। सालवत ए कबीर, है ना, एक महान प्रार्थना है इनकी। सनाए मोहम्मदी, इस पुस्तक में पैगंबर मोहम्मद की महानता का वर्णन है। हसरतनामा, इस किताब में अफसोस प्रकट किया गया है। ओके सारे बच्चे। तारीख बारमाकी इनायत नाम इलाही, इस पुस्तक में भगवान के उपहार का वर्णन किया है। याद कर लेना सारे बच्चे की कौन सी किताबें हैं इनकी। मोहम्मद जियाउद्दीन बरनी की। मासूर सादत, इसमें सैयद के अच्छे कामों का वर्णन किया गया। लब्तुल तारीख, फतवा दीनदारी, ठीक है, ये इनकी किताबें हैं। जियाउद्दीन बरनी का जन्म जो हो रहा है बारह सौ पचासी में हो रहा है। कहाँ पर? बारह सौ पचासी में सैयद परिवार में हुआ। ठीक सारे बच्चे। जियाउद्दीन बरनी बुलंदशहर के रहने वाले थे, इसलिए अपने नाम के साथ बरनी लिखा उन्होंने, है ना। इनके बचपन अपने चाचा अलाउल मुल्क के साथ व्यतीत हुआ, जो अलाउद्दीन खिलजी के सलाहकार थे। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि समकालीन किसके थे, है ना, समकालीन, है ना, समकालीन, ओके, ठीक है। तो खिलजी वंश के समकालीन थे, है ना, खिलजी वंश के समकालीन थे। तुगलक वंश के भी समकालीन थे, है ना, किसके? तुगलक वंश के भी समकालीन थे, खिलजी तुगलक, ओके। जियाउद्दीन बरनी को मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में सत्रह वर्ष का संरक्षण भी मिला, है ना, और फिरोज शाह के शासनकाल में उन्हें कुछ समय जेल में रहना पड़ा, है ना। मोहम्मद तुगलक के साथ इनके संबंध अच्छे रहे, है ना, लेकिन फिरोज शाह तुगलक जब सत्ता में आते हैं तो इनको जेल में रहना पड़ा उस समय। जियाउद्दीन बरनी उच्च परिवार से संबंध थे, सैयद परिवार से थे। उनके परिवार के सभी लोग, पिता, चाचा, दादा, दिल्ली सुल्तान के यहाँ उच्च सरकारी पदों पर काम किया इन लोगों ने, ओके। इनका परिवार मेरठ और बुलंदशहर के मूल निवासी था। उनके नाना का नाम क्या था? हुसमा उद्दीन था, जो घियास उद्दीन, जो ग्यास उद्दीन बलबन के एक महत्वपूर्ण अधिकारी रहे। इनके नाना, है ना, इनकी पैतृकता के बता रहे। इनके पिता का नाम मुय्यद उल मुल्क, जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बेटे अरकली खान के नायब नियुक्त हुए। ये नहीं आता है, लेकिन थोड़ी सी हिस्ट्री है, बता रहे हैं। उनके चाचा का नाम काजी अलाउल मुल्क था, जो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान रहे। तो आपको यहाँ पर ये समझ में आ गया होगा कि तुगलक वंश और खिलजी वंश के समकालीन थे। एग्जाम में आता है, क्वेश्चन आता है किसके समकालीन थे, है ना।
तो फिरोज शाह तुगलक के समकालीन, अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन और मोहम्मद बिन तुगलक के समकालीन। लिख लो सारे बच्चे, नोट कर लो। जियाउद्दीन बरनी ने कभी भी कोई राजशाही पद नहीं संभाला, लेकिन सत्रह वर्षों तक मोहम्मद बिन तुगलक के साथी बनकर उनके दरबार में रहे। किनके? मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। ज़्यादा लंबे समय तक किसके दरबार में रहे? मोहम्मद बिन तुगलक के। क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखना आप सारे बच्चे। ओके, ठीक है। और इस अवधि के दौरान जियाउद्दीन बरनी की अमीर खुसरो से मुलाकात हुई और अमीर खुसरो के साथ इनके करीबी संबंध भी बने, है ना। तो ध्यान रखना, इनका जो पंगा हुआ था मतलब किसके साथ हुआ? फिरोज शाह तुगलक के ने इनको जेल में डाला था, ठीक। तुगलक के पदच्युत होने के बाद दरबार में वो सम्मान नहीं मिला जिनकी उन्हें अपेक्षा थी, ना ही उन्हें कभी उनके कार्यों के लिए दरबार में कोई पुरस्कार मिला। किसके बाद बच्चे? मोहम्मद बिन तुगलक के बाद। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु होने के बाद फिरोज शाह तुगलक के समय में इन्हें कोई भी अच्छा पद भी नहीं मिला, पुरस्कार भी नहीं मिला। ऊपर से इनको फिरोज शाह तुगलक के समय में जेल में डाला गया। फिरोज शाह तुगलक, है ना, मोहम्मद तुगलक के समय राज दरबारी में थे, है ना, करीबी थे, मोहम्मद बिन तुगलक के करीबी थे ये, ध्यान रखना, मोहम्मद बिन तुगलक के करीबी थे। ओके, बरनी के राजनीतिक विचार, इन्होंने तारीखी फिरोज शाही लिखी। तारीखी फिरोज शाही में दिल्ली सल्तनत के तत्कालीन शासक फिरोज शाह तुगलक के इतिहास की व्याख्या की गई है। तारीखी फिरोज शाही, है ना, किसके व्याख्या करी है इन्होंने? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक की क्यों करी थी इन्होंने व्याख्या? इन्होंने कहा कि इनको फिरोज शाह तुगलक ने जेल में डाल दिया था, हो सकता है फिरोज शाह की थोड़ी सी तारीफ कर दी जाए, है ना, तो शायद फिरोज शाह तुगलक इनको जेल से रिहा कर दें। करेक्ट सारे बच्चे। तो इन्होंने तारीखी फिरोज शाही किसके लिए लिखी थी? फिरोज शाह की प्रशंसा के लिए लिखी थी, उनका इतिहास लिखा था, ध्यान रखना आप सारे बच्चे। इसमें उल्लेख किया है जिन सुल्तानों ने बरनी के लिखे नियमों का पालन किया वे अपने प्रयासों में सफल रहे, जबकि ना मानने वाले या पाप करने वाले सुल्तान असफल रहे, है ना। क्या बता रहे हैं कि भाई हम जो लिख रहे हैं वो सफल रहे, जो नहीं, जिन्होंने नहीं माना वो असफल रहे। मध्यकालीन युग इतिहासकार निजामुद्दीन अहमद बड़ौनी, फरिश्ता, आजीउद्दीन इनकी अवधि के दौरान रहे, है ना, तारीखी फिरोज शाही पर निर्भर रहे। हाँ जी, क्वेश्चन आता है तब बीच बीच में बता रहे हैं ना हम आपको। फिरोज शाह तुगलक की रचनाएं, नंबर एक क्वेश्चन आएगा। फिरोज शाह तुगलक किसके समकालीन थे, नंबर टू क्वेश्चन आएगा। फिरोज शाह तुगलक ने तारीखी फिरोज शाही क्यों लिखी, इसके संबंध में क्वेश्चन आएगा। तारीखी फिरोज शाही किसके लिए लिखी फिरोज, है ना, तो इससे संबंधित क्वेश्चन आएगा। तो आप सारे बच्चे नोट कर लो, है ना। फतवा जहादारी, फतवा जहादारी में उन बातों तथा कार्यों का वर्णन है जिनके द्वारा मुस्लिम शासक धार्मिक योग्यता और अपनी प्रजा का विश्वास अर्जित कर सकें। इसके लिए लिखित राजनीतिक आदर्शों का पालन किया जाना चाहिए। तारीख फिरोज शाही, ध्यान रखना। फतवा जहादारी, सॉरी, ये मुस्लिम राजाओं के लिए नसीहत के रूप में लिखी गई है। किसके लिए लिखी गई? मुस्लिम राजाओं की नसीहत के लिए लिखी गई है तारीख फिरोज शाही, सॉरी, फतवा जहादारी, है ना, ध्यान रखना। फतवा जहादारी में किसके लिए है? मुस्लिम शासकों की नसीहत है। ओके, और ये राज्य प्रणाली का भी वर्णन करती है फतवा जहादारी। ओके, ठीक है, ओके। यहाँ पर ध्यान रखना, इन दो विचारकों ने अपनी पुस्तकों में शासक के कायदे कानून की बात कही। उसी प्रकार बर्नी ने इस पुस्तक में मुस्लिम शासकों के लिए बातें कही जिसके अनुसार यदि शासन किया जाए, है ना, तो प्रजा का अच्छा प्यार पाया जा सकता है। करेक्ट सारे बच्चे। फिर है बर्नी का फतवा इजहादारी इस्लाम धर्म पर अपने संकीर्ण विचारों का उदाहरण प्रस्तुत करता है। वो कहते हैं मुस्लिम राजा और एक हिंदू शासक के बीच कोई अंतर नहीं है। यदि मुस्लिम राजा हिंदुओं से जजिया जजिया है ना, कर और खिराज ले तो करने में संतुष्ट है। इसके अलावा बर्नी सलाह देता है एक मुस्लिम राजा को अपनी सारी शक्ति पवित्र युद्धों पर केंद्रित करनी चाहिए, झूठे पंथ को पूरी तरह से उखाड़ फेंकना चाहिए। कुल मिलाकर फतवा इजहादारी मुस्लिम शासकों को, ठीक है, ध्यान रखना, मुस्लिम शासकों को क्या होना चाहिए, एक सलाह के रूप में दी गई है फतवा इजहादारी, नसीहत दी गई है, है ना। बर्नी के अनुसार, है ना, ध्यान रखना, बर्नी के अनुसार एक मुस्लिम राजा ब्राह्मणों का वध करके ही भारत में इस्लाम की सर्वोच्चता स्थापित कर सकता था। वह सलाह देता है एक मुस्लिम राजा को काफिरों पर अधिकार, कब्जा गुलाम, है ना, कब्जा गुलाम बनाने और नीचा दिखाने का दृढ़ संकल्प करना चाहिए। ये किसमें कह रहे हैं, ठीक है, ओके, ध्यान रखना, ये किसमें कह रहे हैं, फतवा इजहादारी में। तो फतवा इजहादारी में मुस्लिम शासकों को नसीहत है। फसल फतवा इजहादारी में मुस्लिम राजाओं को बताया गया है कि किस प्रकार से आपको शासन सत्ता हासिल करनी है। क्लियर। तारीख फिरोज शाही में क्या कहा गया है, फिरोज शाह की कार्यों का वर्णन किया गया है। फिरोज शाह की, है ना, ध्यान रखना, फिरोज शाह का आ, क्या किया गया, वर्णन किया गया और फिरोज शाह का ही तारीफ करी गई है, है ना, तारीख फिरोज शाही में। फतवा इजहादारी में क्या किया है, मुस्लिम शासकों का आ, मुस्लिम शासकों को नसीहत दी गई है। इसी पुस्तक में स्पष्ट है दिल्ली सल्तनत दिल्ली सल्तनत के राजाओं ने एक समान विचार नहीं रखे। ठीक है, बर्नी ने कहा उन्होंने हिंदुओं का सम्मान किया, उनका समर्थन किया। करेक्ट सारे बच्चे। बर्नी ने कहा क्या दिल्ली सल्तनत के राजाओं ने एक समान विचार नहीं रखे? बर्नी ने कहा उन्होंने हिंदुओं का सम्मान किया, उनका समर्थन किया। मुस्लिम राजाओं ने हिंदुओं को उच्च पद पर नियुक्त किया जिसमें शासन व्यवस्था की शामिल थी, है ना। शासन व्यवस्था में हिंदू बड़े बड़े पदों पर विराजमान थे। बर्नी आगे कहते हैं मुस्लिम राजा अपनी राजधानी दिल्ली में हिंदुओं की समृद्धि से खुश थे। जब गरीब मुसलमान उनके लिए काम करते थे, उनके दरवाजे पर भीख मांगते थे। तो जो जियाउद्दीन बरनी थे कट्टर मुस्लिमवादी थे, है ना। उनका कहना था कि जो मुस्लिम शासक हैं वो ऐसे हैं जो राजधानी में हिंदुओं की समृद्धि की बात करते हैं, उनके साथ एकाकार होकर काम करते हैं, और जबकि बहुत सारे मुस्लिम ऐसे हैं जो अभी भी भीख मांग रहे हैं, उनके लिए मुस्लिम शासक कुछ नहीं कर रहे हैं। तो फतवा इजहादारी में मुस्लिम शासकों को नसीहतें दी हैं। किसने दी हैं नसीहतें? जियाउद्दीन बरनी ने। ओके, बर्नी का स्पष्ट मत था, इस्लाम का दबदबा कायम करने के लिए हिंदुओं को नष्ट करना, उन्हें नियंत्रित करना आवश्यक है, जिसके बगैर इस्लाम का दबदबा मुश्किल है। यहाँ बर्नी अपनी संकीर्ण और कट्टर भावना को प्रस्तुत करते हैं। इसमें कहा गया, सुल्तान अल्लाह का प्रतिनिधि है, अल्लाह ने उनकी धरती पर भेजा है, इसलिए उसका हर आदेश अल्लाह का फरमान है, जिसका पालन करना चाहिए। बादशाह के मुख से निकला हर एक शब्द कानून बन सकता है, जिसका पालन करना अनिवार्य है, इसलिए हमें बादशाह के हर आदेश का पालन करना चाहिए। करेक्ट। बर्नी कहते भय और शक्ति सुल्तान के अधिकारों का हिस्सा है। सुल्तान के भय, सुल्तान के पास भय और शक्ति होनी चाहिए ताकि वह अपने आदेशों का पालन करवा सके। ठीक है, तो इस हिसाब से जो बर्नी के विचार हैं किससे मिलते हैं, किससे मेल खाते हैं? कौटिल्य से मेल खाते हैं, है ना, कौटिल्य से मेल खाते हैं और मैकियावेली से साथ मेल खाते हैं कि भय और शक्ति सुल्तान के कार्यों का हिस्सा होता है। ठीक, बर्नी ये भी कहता है शासक सिर्फ क्रूर नहीं होना चाहिए, उसके अंदर परोपकारिता भी होनी चाहिए, ओके, ताकि वह सफल शासक बन सके, लंबे समय तक शासन कर सके और जनता जिसको स्वीकार कर सके। सुल्तान परोपकारिता का प्रतीक होता है। ठीक, बर्नी ने वंशानुगत सिद्धांत का समर्थन किया। अगर सुल्तान की पदवी वंश के आधार पर चलती हो, खा एक ही खानदान से सुल्तान बनता है, और जो इस बात को बर्नी ने सही माना, उसका समर्थन किया है ना, वंशानुगत को इन्होंने सही माना। कानून के संबंध में इनके विचार थे। बर्नी ने राज्य में दो प्रकार के कानूनों का वर्णन किया है ना, बर्नी ने राज्य में दो प्रकार के कानूनों का वर्णन किया, जिसके अनुसार राज्य की शासन प्रणाली संचालित की जाती है। इसका पालन करना राजा और प्रजा दोनों के लिए जरूरी है। पहला शरीयत कानून जो अल्लाह द्वारा बनाया गया था, शरीयत है ना, शरीयत क्या है? शरीयत लॉ जो सीधा भगवान अल्लाह के द्वारा बनाया गया है, ठीक है, ओके। और अल्लाह के द्वारा बनाए गए कानून को लागू कौन करता है? राजा करता है ना, तो उसको क्या कहते हैं? जवाबियत, है ना, मालूम है ना आप सारे बच्चों को जवाबियत, जवाब शरीयत, शरीयत लॉ डायरेक्ट भगवान के द्वारा बनाया कानून है ना, और राजा जो कानून लागू करता है उसको कहते हैं जवाबियत, है ना, ओके, उसको कहते हैं जवाबियत। समझ में आया? तो इसका वर्णन किसने किया है? जियाउद्दीन बरनी ने। ध्यान रखना, जवाबियत और शरीयत दोनों में अंतर किया है। किसने किया है? किसने किया है बच्चे अंतर? जियाउद्दीन बरनी। बर्नी ने शरीयत कानून को ज़्यादा महत्व प्रदान की। शरीयत अल्लाह द्वारा जारी किया गया फरमान है जो सभी के लिए अनिवार्य है, है ना। बर्नी किसका सपोर्ट कर रहे हैं? शरीयत का। शरीयत कानून का पालन राजा और प्रजा दोनों को करना चाहिए। शरीयत कानून सब कुछ है तथा सर्वोपरि है, ओके। दूसरी ओर बर्नी कहते हैं राज्य की सुरक्षा के लिए राजा के लिए जरूरी नहीं कि वो शरीयत का पालन करे, क्योंकि राजा का अस्तित्व शरीयत के ऊपर है। अपने राज्य की सुरक्षा करना राजा का सर्वोच्च कार्य है। करेक्ट सारे बच्चे? हाँ जी, बर्नी कह रहे हैं, बर्नियर ने दो कानून, शरीयत, शरीयत जो सीधा भगवान अल्लाह के द्वारा निर्मित कानून है, और जो अल्लाह के द्वारा निर्मित कानूनों को जो लागू करता है राजा, उसको कहते हैं जवाबियत, है ना। तो बर्नी ने शरीयत कानून को क्या किया है? सपोर्ट किया है, शरीयत कानून को अच्छा माना है, लेकिन उन्होंने कहा राजा को शासन संचालन चलाना ज़रूरी है, होता है, इसलिए वो ज़रूरी नहीं कि वो हर काम शरीयत के अकॉर्डिंग करे, है ना? बादशाह द्वारा निर्मित वो कानून होते हैं जो राजा द्वारा सुनाए गए फरमान आदेश होते हैं, जिनका प्रजा द्वारा पालन किया जाता है। ये कानून समय के साथ आते जाते रहते हैं, है ना? शरीयत कानून बदलता नहीं है और जवाबियत जो राजा के द्वारा बनाए हुए कानून होते हैं वो बदलते रहते हैं। क्लियर सारे बच्चे समझ में आया? न्याय के बारे में जियाउद्दीन बरनी के विचार, बर्नी के न्याय के बारे में कहते हैं, बर्नी के अनुसार राज्य में न्याय का होना अति आवश्यक है। ठीक है? राज्य में अराजकता ना फैले, अव्यवस्था ना फैले, इसके लिए न्याय की व्यवस्था होना जरूरी है। राज्य में शांति स्थापना के लिए न्याय सर्वोपरि है। शासक के पास उचित न्याय प्रणाली होनी चाहिए जिस पर प्रजा को विश्वास हो, है ना? राजा के जो करीब गरीब लोग, उन्हें उचित न्याय मिलना चाहिए, उनका खास ख्याल होना चाहिए। न्याय प्रणाली में किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, सबको समानता के आधार पर न्याय मिलना चाहिए, है ना? ये किसका न्याय प्रणाली है? जियाउद्दीन बरनी की। बर्नी की प्रशासनिक व्यवस्था और राजनीतिक विचार, है ना? राज्य में एक विधान परिषद होनी चाहिए जो राजा को सलाह दे सके, है ना? राज्य की विधान परिषद। राजा के पास एक बुद्धिमान वजीर का होना अति आवश्यक है। राजशाही के दो स्तंभ, स्वशासन और विजय प्राप्त करना, बर्नी ने स्वशासन को महत्व दिया। ओके सारे बच्चे, है ना? ध्यान रखना आप सारे बच्चे। राजशाही के दो स्तंभ कौन से बताए? स्वशासन और विजय करना। एक ग्रह है ना, अपना स्वशासन करना और दूसरा विजय प्राप्त करना, साम्राज्यवादी। बर्नी ने स्वशासन को, है ना, पहले घर का शासन देख लो, फिर बाद में तुम साम्राज्य को बढ़ाओ। बर्नी ने किसको कॉन्सेप्ट को ज़्यादा फॉलो किया है? स्वशासन को, ध्यान रखना, है ना। जैसे वहां पर बर्नी ने शरीयत कानून को क्या माना है, सबसे उच्च माना है, उसी तरह से यहाँ पर बर्नी ने स्वशासन को अच्छा माना है। ठीक भाई, सुल्तान के पास शासन की सारी अपनी शक्तियां होनी चाहिए। सुल्तान शासन करने में स्वतंत्र होना चाहिए, वह किसी दूसरी शक्ति के अधीन नहीं होना चाहिए और सुल्तान को अपने राज्य विस्तार के लिए शत्रुओं पर विजय प्राप्त करना चाहिए और सिर्फ भोगविलासी नहीं होना चाहिए। ठीक, सारे बच्चे समझ में आ रहा है? थम्स अप तो कर दो भाई, जितने बच्चे आए सारे बच्चे लाइक कर दो, थम्स अप कर दो, है ना। और जितने नए बच्चे हैं वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा लें। ओके, बर्नी एक कट्टर हिंदू विरोधी विचारक था, है ना। बर्नी ने अपनी पुस्तक में कहा, सुल्तान को चाहिए वो हिंदुओं को अपने अधीन दबा के रखें, उन्हें सत्ता का कोई भी उच्च पद न दे। हिंदुओं के होते हुए इस्लाम की स्थापना नहीं की सकती, ये इस्लाम के मार्ग में सबसे बड़ी बाधाएं हैं। बर्नी मुसलमानों में ही भेद करता है। वो कहता है नीचे नीच मुसलमानों को शिक्षा से वंचित रखा जाना चाहिए, उन्हें शिक्षा का कोई हक नहीं, वो इसके लायक नहीं, शिक्षा का अधिकार सिर्फ उच्च मुसलमानों को है। सुल्तान कूटनीति में निपुण होना चाहिए, उसे राज्य की सुरक्षा के लिए कूटनीति का प्रयोग करना चाहिए, है ना। जब राज्य में कोई महामारी फैलती है तो सुल्तान को हर माफ करना चाहिए, प्रजा को कर देने से मुक्त करना चाहिए। ओके, ये हो गया आपका बर्नी, फास्ट पढ़ा दिया हमने बर्नी, है ना। अब बर्नी से जो रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, देखो ध्यान समझो। बर्नी का जन्म, है ना, बर्नी की बुक, करेक्ट, इन पर गौर करना। बर्नी किसके समकालीन थे, बर्नी किसके समकालीन थे, ठीक है। तारीख फिरोज शाही में क्या लिखा है ना, फतवाई जहांदारी में क्या लिखा, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन बर्नी से बनते हैं, आप सारे बच्चों को याद कर लेना है इनको, ओके, आप सारे बच्चों को याद कर लेना है। चलो भाई, तो अभी हम क्लास कर रहे हैं एंड, कल पढ़ाएंगे, शाम के पढ़ाएंगे नाइन थर्टी पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, नाइन थर्टी पर होंगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और कल है, कल पढ़ाएंगे दूसरा टॉपिक, कौन सा टॉपिक है पहले ये बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? ये बताओ सारे बच्चे, समझ में आया, यस और नो? जितने बच्चे बैठे हैं, हमने जल्दी पढ़ाया है, करेक्ट कह रहे हो, आज जल्दी पढ़ाया है, है ना। समझ में आया कि नहीं आया सारे बच्चे? अब हम कल पढ़ाएंगे आपको, ओके, ठीक है। चलो फिर आप लोग एक बार जिनको ना लग रहा हो तो आप सारे बच्चे एक बार फिर से रिपीट क्लास देख लेना, है ना, फिर से रिपीट क्लास देख लेना, ओके। तो हम पढ़ाएंगे अब बाल गंगाधर तिलक पढ़ाएंगे। देखो कबीर, पंडिता रमाबाई, ये छोटे छोटे टॉपिक हैं, है ना, कबीर, पंडिता रमाबाई, तो इनको हम बाद में पढ़ाएंगे। अब हम पढ़ाएंगे बाल गंगाधर तिलक, ओके। और देखते हैं कल कौन सा टॉपिक पढ़ाएंगे, इन्हीं में से कोई एक टॉपिक पढ़ाएंगे। आप सारे बच्चे क्लास ज्वाइन करिए, नाइन थर्टी पर ऑब्जेक्टिव क्लास को ज्वाइन करिए, ठीक, क्योंकि पंद्रह दिन के अंदर हम लोगों को ये यूनिट ख़त्म करनी है, ओके। सारे इसमें से, और ध्यान रखना आप सारे बच्चे, जो हम पढ़ा रहे हैं उसमें से ही क्वेश्चन आएंगे, उसमें से ही क्वेश्चन आएंगे आपके, क्योंकि टॉपिक का हर कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर रहे हैं यहाँ पर, है ना। चलो भाई, तो।